नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं parul tyagi और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Good Morning India. कोरोना महामारी से निपटने में वाराणसी मॉडल की चर्चा देश भर में है, इसीलिए पीएम Modi आज सुबह 11 बजे इस प्रोजेक्ट से जुड़े अधिकारियों से बात करेंगे। साथ ही शहर के डॉक्टरों, पैरामेडिकल स्टाफ और अन्य फ्रंटलाइन स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत करेंगे। प्रधानमंत्री पंडित राजन मिश्रा कोविड अस्पताल सहित वाराणसी में विभिन्न कोविड अस्पतालों के कामकाज की समीक्षा भी करेंगे, जिसे हाल ही में डीआरडीओ और भारतीय सेना के संयुक्त प्रयासों के माध्यम से शुरू किया गया था। वो जिले में गैर कोविड अस्पतालों के कामकाज की भी समीक्षा करेंगे। दरअसल हाल ही में पीएम Modi ने चक्रवात ताउते का निरीक्षण करने के लिए गुजरात का दौरा किया था। इस बीच पीएम Modi ने अहमदाबाद में एक बैठक की अध्यक्षता की थी। इस बैठक में उन्होंने गुजरात सरकार से कहा कि आपको वाराणसी से सीखने की जरूरत है। कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर का प्रभाव अब कम होता दिख रहा है। कुछ राज्यों में कोरोना पॉजिटिव रेट में गिरावट दर्ज की जा रही है। हालांकि पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, केरल समेत 22 राज्य ऐसे हैं जहां पॉजिटिविटी रेट 15% से ज्यादा बना हुआ है। ये भले ही चिंताजनक स्थिति है, लेकिन कुछ जगहों पर पिछले हफ्ते की तुलना में पॉजिटिविटी रेट कम भी हुआ है। 13 राज्य ऐसे हैं जहां पॉजिटिविटी रेट 5 से 15% के बीच है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों से पता चलता है कि 13 से 19 मई के दौरान 303 जिलों में पॉजिटिविटी रेट कम होकर 15.2% पर आ गया। इससे पहले 210 जिलों में 29 अप्रैल से 5 मई के दौरान पॉजिटिविटी रेट 21.5% था, यानी कि पॉजिटिविटी रेट कम होने वाले जिलों की संख्या बढ़ रही है। देश में बुधवार को एक दिन में सबसे ज्यादा 20 लाख से ज्यादा कोरोना सैंपल टेस्ट किए गए। इनमें से दो लाख छिहत्तर हजार लोग पॉजिटिव आए, यानी कि पॉजिटिविटी रेट तेरह दशमलव चार शून्य फीसदी रहा। बुधवार को तमिलनाडु ने सबसे ज्यादा चौंतीस हजार आठ सौ पिचहत्तर नए केस दर्ज किए। इसके साथ कर्नाटक में सबसे ज्यादा चौंतीस हजार दो सौ इक्यासी नए मामले सामने आए। देश में फिलहाल कुल इकतीस लाख उनतीस हजार आठ सौ से ज्यादा पॉजिटिव मामले हैं। अब तक कुल करीब ढाई करोड़ लोग पॉजिटिव हो चुके हैं। भारत में जानलेवा coronavirus की दूसरी लहर के बीच अमेरिका की तरफ से भारत की कोरोना टीके की 8 करोड़ डोज देने की खबर है। हालांकि विदेश मंत्रालय ने कहा है कि सरकार अमेरिका से संपर्क में है, लेकिन अभी तक भारत को मिलने वाली डोज की जानकारी नहीं है। भारत को 8 में से 6 करोड़ वैक्सीन देने की मांग उठ चुकी है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची से अमेरिका समेत अन्य देशों से टीके के खरीद के बारे में सवाल पूछा गया था। उन्होंने कहा कि हमने उन खबरों को देखा है जिसमें अमेरिकी सरकार ने दूसरे देशों को कुछ मात्रा में टीके उपलब्ध कराने का आश्वासन दिया है, लेकिन इस बारे में हमारे पास अभी तक और जानकारी नहीं है। हालांकि उन्होंने कहा कि भारत अमेरिका उद्योगों में के साथ टीकों की खरीद और बाद में देश उसके उत्पादन की संभावना के बारे में बातचीत कर रहा है। उन्होंने कहा कि एक बार टीके खरीद या उत्पादन के माध्यम से उपलब्ध हो जाते हैं, तब इससे देश में टीके की उपलब्धता की स्थिति मजबूत होगी। उन्होंने कहा कि विदेशों से जो भी टीके खरीदे जाएंगे वो हमारे नियामक दिशा निर्देशों के तहत होने की जरूरत है। जहां तक हमारी जानकारी है, अमेरिका ने भी संकेत दिया है कि उसकी ओर से दूसरे देशों को भेजे जाने वाले टीके उत्पादन गुणवत्ता संबंधित संघीय खाद्य और दवा प्रशासन की मंजूरी के अनुरूप होगी। दिल्ली एनसीआर में एक बार फिर मौसम ने करवट ले ली है। तेज हवाओं और घने बादलों के साथ दिल्ली एनसीआर के कई इलाकों में बारिश हो रही है। मौसम विभाग का कहना है कि पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय है, जिसके चलते दिन भर दिल्ली एनसीआर का मौसम इसी तरीके से बना रहेगा। पिछले दो दिनों से रुक रुक कर हो रही बारिश से तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक गरज के साथ तीस से साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति के साथ तेज हवाएं और हल्की से मध्यम तीव्रता की बारिश दिल्ली और एनसीआर के अधिकांश स्थानों पर होने की संभावना है। देश के कई इलाकों में अगले दो घंटे के दौरान बारिश की संभावना है। यूपी, दिल्ली, राजस्थान सहित कई हिस्सों में बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग के अनुसार मानेसर, फरीदाबाद, बल्लभगढ़, लोनी देहात, भिवानी, झज्जर, लोहारू, नारनौल, महेंद्रगढ़, कोसली, चरखी दादरी, मट्टनहेल, फर्रुखनगर, बावल, रेवाड़ी, नूंह, सोहाना, होडल में बारिश होने की पूरी संभावना है। Good Morning India में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.